इजराइल का प्रधानमंत्री नेतन्याहू अपने सैनिकों को सेक्स थेरेपी क्यों दे रहा है? और अब क्या ये बात सच है कि नेतन्याहू ने अपने हथियार को डाल दिया है और नेतन्याहू अब पूरी तरीके से हार मान चुका है? पूरी जानकारी आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak। आप सबको पता है मैं हर रोज आपको जागरूक कर रहा हूं, नेतन्याहू को आगाह कर रहा हूं। नेतन्याहू अभी वक्त है, संभल जाओ, सुधर जाओ, वरना अंजाम बहुत ही ज्यादा बुरा होने वाला है। देखिए, बीते कई दिनों से युद्ध चल रहा है। पहले चार दिनों के लिए युद्ध पर विराम लगाया गया, फिर इसके बाद और दो दिन के लिए युद्ध पर विराम लगाया गया, लेकिन युद्ध विराम का आज आखिरी और छठा दिन है। अगर आगे युद्ध विराम नहीं लगाया जाता और हमेशा के लिए अगर युद्ध को नहीं रोका जाता तो आप यकीन मानिए इजराइल का नामो निशान मिटने वाला है। लेकिन जो बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है, अगर उन खबरों की माने तो नेतन्याहू आईडीएफ के जवानों को सेक्स थेरेपी लेने की सलाह दे रहे हैं और कई जवानों को सेक्स थेरेपी भी दी जा रही है। आपके मन में एक सवाल ही होगा, ये सेक्स थेरेपी होता क्या है? देखिए, बीबीसी ने रिपोर्ट की है, सरोगेट सेक्स थेरेपी के तहत मरीज के लिए किसी ऐसे शख्स को हायर किया जाता है जो उसके सेक्स पार्टनर जैसा व्यवहार करे। आपके मन में एक ही सवाल होगा कि सेक्स थेरेपी ली क्यों जाती है? उस पर देखिए एक आर्टिकल लिखा गया है, सेक्स थेरेपी को यौन समस्या दूर करने के लिए बनाया गया है। एक चिकित्सक या मनोवैज्ञानिक उस समय इस थेरेपी को लेने की सलाह देता है जब लोग यौन समस्या से जूझ रहे होते हैं। सेक्स थेरेपी का लक्ष्य लोगों को एक संतोषजनक संबंध और आनंददायक यौन जीवन के लिए, के लिए शारीरिक और भावनात्मक चुनौतियों से पार पाने में मदद करना है। और मैं आगे आपको इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। इजरायली फोर्स में बगावत के सुर दिखाई दे रहे हैं, यानी नेतन्याहू के सैनिक अब इजराइल के लिए लड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। उन लोगों ने बगावती रुख अख्तियार कर लिया है और नेतन्याहू अब और ज्यादा डर गए हैं, सहम गए हैं, अपने दफ्तर को बदल रहे हैं। टीवी नाइन भारतवर्ष इस खबर को ब्रेक करता लिखता है, आईडीएफ ने एक यूनिट के दो अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया है। और देखिए, आगे जो बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है कि अधिकारियों ने उनकी यूनिट को सपोर्ट ना मिलने की शिकायत की थी। अधिकारियों के मुताबिक हमास के हमले से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए। अधिकारियों की बर्खास्तगी से यूनिट के सैनिक नाराज हैं। यूनिट के आधे से ज्यादा सैनिकों ने वापस युद्ध लड़ने से मना कर दिया है। यानी इजराइल के सैनिक ही अब इजराइल के लिए, इजराइल के समर्थन में युद्ध नहीं लड़ेंगे। एक तरीके से एक खबर पुख्ता है कि नेतन्याहू ने और आईडीएफ की सेना ने अपने हथियार को डाल दिए हैं और कहा है कि हम लोग युद्ध को नहीं लड़ेंगे, हम लोग युद्ध में शामिल नहीं होंगे। इजराइल जीते या हारे, नेतन्याहू रहे या ना रहे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिलिस्तीनी मीडिया का दावा है। और हुती वर्सेस अमेरिका होने जा रहा है, समुद्र में जंग होगा। और वहीं न्यूयॉर्क से बड़ी खबर सामने आ रही है, मैनहट्टन में फिलिस्तीन के समर्थक इकट्ठा होने शुरू हो गए हैं। ब्रिज पर प्रदर्शन से लंबा जाम लग गया है। यानी न्यूयॉर्क में लगातार फिलिस्तीन के समर्थन में आंदोलन हो रहा है और एक हफ्ते सीज फायर और बढ़ाने की मांग की गई है। और अगर मियाद बढ़ती है तो हर दिन 10 से ज्यादा बंधक रिहा किए जा सकते हैं। यानी अब चौतरफा घिरता हुआ नेतन्याहू दिखाई दे रहा है। ये वही क्रूर शासक है जिसका नाम नेतन्याहू है। इसको बहुत ज्यादा घमंड था, बहुत ज्यादा अहंकार था, ये किसी से डरता नहीं है और जिससे पंगा लेता है उसको नेस्तनाबूद कर देता है। लेकिन नेतन्याहू की जो गलतफहमी थी वो गलतफहमी अब दूर होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि हमास से पंगा लेना नेतन्याहू को लगातार भारी पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और माना जा रहा है कि नेतन्याहू की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। हूती वर्सेस अमेरिका होने जा रहा है, ईरान वर्सेस इजराइल होने जा रहा है और रूस भी हूती के साथ है, ईरान के साथ है, यमन के साथ है। यानी जितने भी इस्लामिक कंट्री हैं वे लोग फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं, क्योंकि फिलिस्तीन एक मुसलमानों वाला देश है, मुसलमानों की आबादी वाला देश, इसीलिए दुनिया के सारे मुसलमान, सारे देश फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। और अब देखिए लाल घेरे में इस व्यक्ति को प्रधानमंत्री है, इसको घमंड था, लेकिन घमंड अब चकनाचूर होता हुआ दिखाई दे रहा है। और अब यही प्रधानमंत्री अपने सैनिकों को एक रूम दे रहा, होटल जैसा कमरा दे रहा और कह रहा है कि वहां पर आपको एक लड़की मिलेगी और प्रेमिका जैसी, आपकी गर्लफ्रेंड जैसी आपसे बातें करेंगी, आप उससे यौन संबंध भी बना सकते हैं और आपको सेक्स पार्टनर जैसा सुख देने का काम महिला करेगी। यानी अब सेक्स थेरेपी भी इजराइल के सैनिकों को दी जा रही है। यानी सैनिकों की जो मानसिक स्थिति है वो पूरी तरीके से ठीक नहीं है और तमाम सैनिक इस युद्ध में घायल हो गए हैं। अब आप देखिए न्यूज़ 18 इंडिया का एक आर्टिकल मैं आपको दिखा रहा हूं। न्यूज़ 18 हिंदी हिंदी लिखता है, क्या है सेक्स सरोगेट थेरेपी जो इजराइल अपने घायल सैनिकों को उपलब्ध करवा रहा है। क्या लिखा है न्यूज़ 18 हिंदी हिंदी ने, मैं आपको बता देता हूं। इजराइल में सैनिकों को सेक्स सरोगेट थेरेपी देने की बात चर्चा में है। दरअसल बुरी तरह से घायल और आत्मविश्वास खो चुके सैनिकों के यौन पुनर्वास के लिए ये थेरेपी खुद सरकार ही अपने खर्च पर दे रही है। यह एक कपल थेरेपी है जिसमें घायल की मदद के लिए सरोगेट महिला या पुरुष पार्टनर मुहैया कराए जाते हैं, जो धीरे-धीरे अपने साथी का खोया आत्मविश्वास लौटाते हैं। और देखिए, वैसे तो दुनिया के कई देशों में कईयों बार सेक्स सरोगेट थेरेपी की चर्चा हो चुकी है, लेकिन ज़्यादातर जगहों पर इसे वेश्यावृत्ति की तरह देखा जाता है, यानी लीगल है। आप किसी दूसरी महिला के साथ सेक्स संबंध नहीं बना सकते। लेकिन इजराइल का प्रधानमंत्री अपने सैनिकों से, अपने देश के जवानों से कह रहा है कि हम तुमको महिला मुहैया करवा रहे हैं, तुम जाओ उसके साथ सेक्स करो। आप चौंकिएगा मत, खबर पूरी तरीके से पक्की है। नेतन्याहू अपने जवानों को महिला दे रहा, लड़की दे रहा है, कह रहा जाओ बंद कमरे में गेट को लॉक कर लो, जो अभी 2 3 4 1 गेट लगे हुए हैं, पूरी तरीके से गेट को लॉक कर लो और मन करे लाइट को जलाओ या लाइट को बुझा करके आप आसानी से, आराम से, प्यार से सेक्स कर सकते हैं। जबकि कई देश इस थेरेपी के खिलाफ हैं, क्योंकि इस तरीके से किसी भी व्यक्ति को किसी दूसरी महिला के साथ संबंध नहीं बनाने दिया जाता है। हालांकि कई देशों में इस तरीके के नियम भी लागू हैं, लेकिन वेश्यावृत्ति कई देशों में माना जाता है सरोगेट सेक्स थेरेपी को। और अब देखिए कि जो रूम है सेक्स थेरेपी कराने वाला कैसा होता है। इसके लिए सैनिक और उसका पार्टनर एक विशेष रूम में रखे जाते हैं। ये रूम किसी होटल के कमरे से अलग होता है और इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि घर जैसा माहौल लगे। ऐसा इसलिए कि सैनिक कंफर्टेबल हो सके और उसके मन में कोई नैतिक आशंका न आए। कमरे के साथ ही बाथरूम भी जुड़ा होता है, साथ ही दीवारों पर तस्वीरें सजी होती हैं। और देखिए ये बातें शामिल होती हैं। थेरेपी में बड़ा हिस्सा इस बात पर ध्यान देता है कि सैनिक अपने डर को छोड़कर साथी के साथ रिश्ता जोड़ जोड़ने को बढ़े। इसके तहत स्पर्श, अंतरंग बातचीत के तौर तरीके बताए जाते हैं। ये सारी बातें उस पॉइंट पर ख़त्म होती है जहां समझ आ जाए कि सैनिक संबंध बनाने के लिए मानसिक तौर पर पूरी तरीके से तैयार हो गया है। यानी जिस लड़कियों को सेक्स के लिए भेजा जाता है उन लड़कियों को पता होता है कि उन्हें सैनिकों के साथ सेक्स करना है। और जो दीवारें होती हैं वहां पर भी तमाम तस्वीरें लगाई जाती हैं, प्यार मोहब्बत और सेक्स वाली। यानी कुल मिला जुला करके लब्बो लुआब यही निकलता है कि इजराइल के जो सैनिक घायल हुए हैं अब वे लोग महिलाओं के साथ सेक्स करेंगे, यौन संबंध बनाएंगे और इजराइल में ये सब कुछ जायज़ है। और इसीलिए नेतन्याहू लगातार सरोगेट सेक्स थेरेपी को आगे बढ़ा रहे हैं। और दूसरी पक्की खबर यह है, अगले कुछ ही दिनों में नेतन्याहू कहेंगे हमारी सेना ने और हम लोगों ने हमास के सामने हथियार डाल दिया है और अब हम लोग लड़ाई नहीं करेंगे, वरना नक्शे से इजराइल का नाम गायब हो जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्या सरोगेट सेक्स थेरेपी देना जायज है या नाजायज, और किस तरीके से अब इजराइल का प्रधानमंत्री कांप रहा है और national dastak के वीडियोज को देख करके फैसले कर रहा है। और अगर हफ्ते दस दिन के लिए सीज फायर को आगे नहीं बढ़ाया जाता तो बहुत ही जल्द आप तक खबर पहुंचेगी। एक क्रूर शासक, क्रूर प्रधानमंत्री नेतन्याहू हुआ करता था। फिलहाल आपने वीडियो को आखिर तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।